दोस्तों, अब से दो दिन पहले ही तुर्की ने एक बार फिर से कश्मीर मुद्दे को यूएन में उठाया था, लेकिन तुर्की को यूएन में कश्मीर का मुद्दा उठाना बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ चुका है, क्योंकि अचानक से भारत अपने सभी जंगी जहाजों को लेकर भूमध्य सागर में पहुँच गया है। दरअसल अब से दो दिन पहले ही तुर्की ने यूएन में कश्मीर को लेकर बोला था कि भारत और पाकिस्तान कश्मीर के मुद्दे को आपस में बैठकर सुलझा लें। लेकिन ये बेवकूफ़ तुर्की शायद ये बात भूल गया है कि कश्मीर और पीओके भारत का अंग है। लेकिन तुर्की कितना दोगला देश है, आप केवल इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नागोर्नो काराबाख की जंग में तुर्की की तरफ़ से खुलकर अजरबैजान का समर्थन किया जाता है और तुर्की की तरफ़ से तो बहुत से हथियार भी अजरबैजान को नागोर्नो काराबाख की जंग में लड़ने के लिए मुहैया कराए जाते हैं। लेकिन कश्मीर और पीओके हमेशा से भारत का हिस्सा है। इस बात को तुर्की बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करता है। लेकिन यूएन में भारत के खिलाफ बोलना आज तुर्की को बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ चुका है, क्योंकि भारत अपनी नौसेना को लेकर भूमध्य सागर में पहुँच गया है और तुर्की के कट्टर दुश्मन देश यानी कि ग्रीस के साथ भारत ने एक मेगा लेवल का युद्ध अभ्यास किया है और इस युद्ध अभ्यास का नाम पासिंग था। इस युद्ध अभ्यास को लेकर ग्रीस की नौसेना का कहना है कि भारतीय नौसेना के साथ युद्ध अभ्यास कर कर हमारी नौसेना तो मज़बूत हो ही जाएगी, साथ में हमारे भारत के साथ रक्षा संबंध भी बहुत ही ज़्यादा मज़बूत हो जाएँगे। इस युद्ध अभ्यास के दौरान भारतीय नौसेना ने ग्रीस की नौसेना को बहुत से युद्ध लड़ने के नए नए तरीके बताए हैं। और जब से तुर्की ने कश्मीर मुद्दे को यूएन में उठाना शुरू किया है, जब ही से तो भारत ने तुर्की को सबक सिखाने के लिए लगातार भूमध्य सागर में एक के बाद एक नए नए युद्ध अभ्यास करने शुरू कर दिए हैं, जिससे लगातार ग्रीस की नौसेना मज़बूत होती जा रही है। और ऐसा करके भारत तुर्की को साफ़ चेतावनी देना चाहता है कि अगर तुमने कश्मीर मुद्दे के खिलाफ कुछ भी बोला तो हम पूरी तरीके से ग्रीस के समर्थन में आ जाएँगे और जो तुम्हारा ग्रीस के साथ द्वीपों को लेकर विवाद है, हम भी उसमें खुलकर ग्रीस का समर्थन करना शुरू कर देंगे। जिससे आज भारत ने साबित कर दिया है कि अगर किसी भी देश ने भारत के कश्मीर मुद्दे को यूएन में उठाने की कोशिश की तो उस देश को ऐसा सबक सिखाया जाएगा जो उसको ज़िंदगी भर याद रहने वाला है। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको ग्रीस के साथ ऐसे ही अपने रिश्तों को मज़बूत करना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good.